हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मरोक्स के यूट्यूब एजू किसने चैनल में आपका स्वागत है, आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे, ओमी प्राजल मेडिसिन के बारे में, तो ये मेडिकेशन के बेजिक फार्मरोक्स अब्डेटेटर ये फार्मरोक्स के साथ एक्सेस कर सकते हैं, स्टडी मट्रियल, टेस्ट सिरीज, वीडियो लेक्चर, फार्मरोक्स के अप उपर, तो अगर आपके पास एंड्रोड फॉन हैं, तो एंड्रोड एप डाउनलोड करें, आईफ़न उसर एप के अलग-अलग ब्रांड नेम से तो ये ओमिप्राजोल जो है, वो मार्केट के अंदर अवेलिबल की, जहाँ पर आप देख सकते हैं, कि डॉक्टर रेडिस का ये जो प्रॉड़क्ट है, ओमी-जैड करके हैं, तो उसके अंदर जो सॉल्ट कम्पोजिशन है, वो है ओमिप और ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है, फार्मकोलोजी के अंदर, कि जिसको हम कहते हैं, प्रोटॉन पॉम्प इन्हीबिटर्स, कि प्रोटॉन पॉम्प इन्हीबिटर्स, तो प्रोटॉन पॉम्प इन्हीबिटर्स का ये फेमस मेडिकेशन है, एंड उसका जो हम कोई काम दे क्या effect होती है तो decrease करवाती है stomach acid के production को by inhibiting the proton pump कि जो proton pump होते हैं उनको inhibit करके ये medication अपने pharmacology collection देती है और उसको oral लिया जाता है by mouth कि उसके जो tablets available होते है, capsules होते है फिर उसका जो injection है वो intravenously as well as intramuscularly भी दिया जाता है और ये medication जो है prescription based medication है, तो इसका self medication नहीं करना चाहिए because आगे हम जानेंगे कि कौन से condition में या use होता है और साथ में आपको ध्यान रखना पड़ था कि कौन से contraindication से side effects वगरा क्या होते है तो जानते हैं detail में अब omie brazil medicine के बारे में तो उसके tablets आप देख सकते हैं कि आप है कि जिसके strength है 40 mg कि जो doctor redis का product देख सकते हैं फिर साथ में आपने ये omie d के ये जो tablets देख सकते हैं sorry capsules हो गए रहा तो ये omie d के जो capsules है कि जिसके अंदर भी salt composition जो एक famous है वो है omie prazil ही है और साथ में domperidone है तो ये जो combination medication है उसका मैं आपको समझा था कि omie prazil था आपको पता चलिए आया कि वो proton pop inhibitor है but domperidone के बारे में अभी मैंने आपको समझा था कि जब हमने nausea vomiting के medications के बारे में सीखा था तो इसमें domperidone आया था कि जो nausea की condition and समझे कि किसी को vomiting वगेरा होते है तो उसको भी treat करते हैं तो जब आप omidic medicine लेते हैं कि जिसके अंदर omiprazil भी है domperidone भी है तो वो acid तो कम करता ही आपकी body के अंदर acid production बड़ साथ हो साथ समझे कि acid के करण आपको nausea vomiting भी होते है तो वो भी treat करने में help करेगा तो यह हो गए उसके tablet and capsule फिर उसके injections भी available है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो life-lice powder दिया जाता है और उसके साथ sterile water for injection तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो omiprazil का injection है 40 mg के अंदर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसका life-lice powder होता है इसके अंदर और साथ में यह sterile water दिया जाता है और यह sterile water को यूज़ करके आप जो है वो उसका injection form जो है वो तैयार कर सकते हैं तो यह भी usually 40 mg के अंदर available होता है तो आगे हम dose जानेंगे तो उसमें मैं आपको detail में समझाओंगा आप जमते हैं उसके basic use की आपको उसका concept पता है कि omeprazole क्या करता है stomach के अंदर रहा जो acid है stomach acid उसका जो production है वो करता है inhibit कि बाजू के अंदर आप diagram के अंदर देखे तो stomach acid के जो production है उसको करता है decrease कर देता है काम कर देता है तो यहाँ पे देखो isophagus, stomach, फिर spincher वगएर आप देख सकते है फिर यह healthy condition है और यहाँ तक आप देख सकते है यह acid है कि जो एक normal सिधी के अंदर हम देख सकते है और यह acid उपर के और नहीं आएगा because यह जो spincher है वो बंध है जिससे यह यह वाला acid उपर के और reflex नहीं करता जबकि GERD के जो patients होते है gastroesophagal reflex disease तो यह spincher हमेशा open रहता है जिससे यह acid जो है वो उपर के और चड़ता जाता है और समझे कि acid ज्यादा produce हो रहा है तो वो और उपर के तरक आजाएगा आपकी isophagus के अंदर उसी तरह से peptic ulcer के अंदर भी क्या होता है acid ज्यादा produce होने के कारण यह जो आपके जो lining होते है stomach के वो damage होते है कि वहाँ पे आप देख सकते कि यह stomach acid जो है वो access होने के कारण वहाँ पे ulcer form हुआ आप देख सकते है तो ऐसे बिमारिया के जिसके अंदर acid production ज्यादा होते है और उसके करण आपको ulcer हो चुका है या फिर ulcer होने के chances से ज्यादा acidity के करण तो peptic ulcer disease को treat करने के लिए यह medication prescribe किया जाते है GARD के लिए भी उस किया जाता है excess stomach acid production zoolinzer ellison syndrome relieve the symptoms of acid reflux duodenal ursel gastric acid related problem to treat the condition of acidity तो यह सभी होगे उसके basic जहाँ पे खासकर acid reflux सा problem ज्यादा stomach acid produce होने के करण और excessive stomach acid के करण होने वाला ulcer तो उसको treat करने के लिए यूज किया जाते है फिर heartburn की जो condition होते है ज्यादा acid production होने से यहाँ पे आपको heartburn जैसा फिल होता है difficulty in swallowing कि यहाँ पे acid reflux हो रहा है और समझे कि जलन हो रही है तो उसके करण isophagus के portions भी damage होती है वाँ पे swelling हो सकता है कि जिससे आपको जब भी कोई खाना खाते है या फिर पानी पीते है तो उसको swallow करने में difficulty होती है कई बार cough हो जाता है coughing reflex भी देखने को मिलती है and यह medications help करता है isophagus and stomach को damage होने से by stomach acid कि ज्यादा stomach acid अपका produce हो रहा है तो वो stomach acid को कम करेगा और help करेगा stomach and isophagus की damage को by stomach acid फिर prevent करेगा ulcers and help to prevent the cancer of isophagus कि ज्यादा acid reflux होने के करन जो isophagus damage होती है तो वहाँ पे आगे जाके फिर cancer भी हो सकता है तो proper time पे समझा के आप medications लेके उसको treat कर देते हैं तो वो यह सब problems नहीं होते तो omeprazole के जो tablets है वो यह सभी अलग-अलग medical condition में use होते हैं उसको dose में आपको समझा देता हूँ कि जो stomach acid के production related जो problem है कि excessive production हो रहा है stomach acid का जैसे कि GERD का problem है तो वहाँ पे यह 20 mg के tablets जो है वो usually लिया जाते है OD मतलब कि once a day कि दिन में एक ही बार यह tablet आप खाते है 100 या फिर रात को आप एक tablet लेते हैं तो डैली 1 OD once a day 20 mg GERD के अंदर उसी तरह से acid के problem में भी 20 mg इनफ रहता है heart burn की समझे condition है उस वक भी 20 mg जो है वो इनफ रहता है तो यह हो गया acid related problems के अंदर उसका solution फिर समझे आप कि ulcer का problem है कि peptic ulcer है stomach ulcer है gastric ulcer है duodenal urcer जैसे problem जो हम कहते है तो वहाँ पे 20 mg BD मनलब कि यह tablet जो है वो आप दो बार लेगे इस तरह से 101 ulcers वगेरा के लिए और normal acidity वगेरा के लिए सिर्फ एक या फिर आपके पास यह OMI Z का tablet है कि जिसके अंदर omeprazole magnesium है तो यह आप 100 stomach ulcer related problem है कि gastric ulcer stomach ulcer, duodenal ulcer, peptic ulcer जो वगेराम कहते है तो सभी के अंदर उसका dose यह रहेगा same like that आप injection B यही doses के तौर पे जो है वो patients को दे सकते है फिर बात आती है कि उसके mechanism तो stomach के अंदर acid produce होता है उसकी mechanism आप समझो तो हमारे stomach के अंदर रहे जो उसका जो mucous membrane वगेरा तयार होता है वहाँ पे तो यह जो parietal cell होते है तो यह हो गया cell का portion और यह cell का अंदर का portion हो और cell के बाहर का portion और यहाँ पे आगा है आपका stomach तो यहाँ पे H2O plus CO2 के बीच में reaction होती है carbonic enhydrase enzyme के कारण वहाँ पे involved होके H2CO3 बनवाता है वहाँ पे वो H2CO3 HCO3 minus और H plus में convert हो जाता है HCO3 minus जो है वो blood में चला जाता है और यह H plus जो है आपका आगे पहुचता है आपके gastric pit के lumen के अंदर मतलब की stomach के अंदर पहुचता है फिर यह जो blood से आया हुआ यह जो chloride है वो parietal cell से गुजर के यहाँ पे stomach के अंदर पहुच जाता है तो वहाँ पे stomach में देखो H plus भी पहुच गया CL minus भी पहुच गया तो chemistry जब आपने सीख्यों गे तो आपको पता होगा कि H plus और CL minus combine होके बिना बनाते है HCl की जिसको हम कहते है hydrochloric acid अब इसके लिए जो कोई ज़रुद परती है तो यह लाल कलर का जो pump है जिसको proton pump कहा जाता है कि यह proton pump क्या करता है यह H plus और CL minus को stomach की और पहुचाने का काम करता है कि जिससे हम pump यूज करते है समझो के पानी के लिए भी हम motor यूज करते तो वो नीचे से उपर के और water को pump करता है उसी तरह से यह H plus और CL minus को stomach के अंदर pump करेगा जिससे HCl बनेगा अब समझो कि यह omeprazole के आप medications लेते है तो यह omeprazole क्या करेगा यह जो proton pump है उसको completely बंद कर देगा अब proton pump ही अपना काम नहीं कर पाएगा तो ना ही H plus पाउचेगा ना ही CL अगर समझो CL पाउचता ही है फिर भी H plus के मौझूदगी में H plus की गेर हाजरी में HCl नहीं बनेगा because समझो कि CL आ चुका है but बीना H plus के hydrochloric acid बनेगा नहीं जिससे यह medications लेने के बाद stomach acid का जो production है वो कम हो जाता है उसके side effects समझना जरूर है कि उसके करण आपको diarrhea हो सकता है constipation हो सकता है excessive लेने से stomach pain भी हो सकता है flatulence हो सकते है तो flatulence मतलब कि जो gas ज़्यादा बनना कि gas समझे कि आपको ज़्यादा बनती है pit में तो उससे भी यह problem होता है कि omeprazole के tablet excessive खाने से stomach के अंदर आपका gas formation बढ़ जाता है तो यह खास द्यान रखे कि gas formation इसके side effect है कि और gas formation होगा तो आपको flatulence होंगे फिर headache भी उसकी side effect है कि सरदर्द वगेरा होना nausea vomiting होना फिर dizziness वगेरा होना feeling or being sick, bond fracture जैसे side effect होते है kidney को damage कर सकता है और जो proton pump inhibitors medication की हम बात करते हैं कि जितने भी prazole से तो दूसरे prazole की तरह omeprazole के अंदर भी यह एक problem है कि ज़्यादा लंबे समय तक उसको खाने से bonds जो है आपके weak हो सकते है और उसके करन bond fracture हो सकता है यह उसका एक side effect है फिर feeling or being sick के आपको ऐसा लेगा कि कि आप बीमार है या फिर बीमार हो रहे है ऐसा फिल होता है kidneys damage कर सकता है तो यह सब side effects develop होते है omeprazole के करन दूसरे side effect देखके कि अगर आप overdose उसका करते है काफी ज्यादा dose में उसको खा लेते है तो blur vision इस तरह से कि vision आपकी blur हो सकती है confusion जैसा आपको feel हो सकता है फिर dryness आपको feel हो सकता है mouth के अंदर flushing कि यह वाले red flushing आप देखिए यह सब के redness जैसा हो जाता है आपके चहरे के उपर आपके skins के उपर कि जिसको flushing कहते हैं हम सरदर्ध होना increase sweating यहाँ पर यह diagram के अंदर आप देखो तो यह person को काफी पसीना देख सकते है body के उपर तो पसीना जो है वापका बढ़ सकता है increase हो सकता है red skin lessons जैसा हो सकता है और उसमें भी purple centers वाले red skin lessons हो सकते है red irritated eye हो सकती है आपके की eye skin irritation होना अगर आप उसका overdose करते हैं overdose मतलब कि जैसे मैंने आपको समझाए कि 400 mg OD ulcer वगेरा में यूज़ करते हैं और 20 mg जितना OD ये acidity में यूज़ करते हैं बड़ समझे कि आप उसके बज़ाए 3 या 4 टेबलेट दिन में खा लेते हैं 5 टेबलेट खा लेते हैं तो ऐसे condition में ये सब side effect होगे tiredness जैसा फिल होगा weakness जैसा फिल होगा कि आपके battery low हो रही है ऐसा आपको feel होगा तो ये सब side effects develop होते हैं अब समझ लेते हैं उसके contraindications के कौन से medical conditions में आपको उसको use नहीं करना तो पहला तो आपको diarrhea हुआ है और diarrhea होने का reason है Clostridium difficile bacteria तो ओमेपराजल ना खाए vitamin B12 की deficiency है तो भी आप उसको use ना करें आपके body के अंदर magnesium कम है तो भी use ना करें ओमेपराजल जो है वो आपके body के अंदर magnesium जो है वो कम कर रहा सकता है कि ओमेपराजल के side effect है कि magnesium जो है वो reduce कर सकता है body के अंदर कि लंबे समय तक आप ओमेपराजल खाते तो एक बार जरूर से magnesium का level check कर वा लेना चाहिए फिर आपको nephritis है inter-stitial nephritis मतलब कि S-C वीमारी के जिसके अंदर kidney के अंदर सुजन हो जाता है inflammation होता है वो भी use ना करे फिर CLE के जो present है S-C-L-E sub-acute cutaneous lupus erythromatuses का जो problem है वो लोग भी उसको use ना करे फिर S-L-E के जो problem जो हम कहते है systemic lupus erythromatuses की जो autoimmune diseases होते है कि आपके body का immune system आपके body के healthy cells damage करता है और आपको osteoporosis है या फिर bond आपके broken है आपके bonds वगेरा weak है तो ऐसे condition में भी omeprazole को use नहीं करनी चाहिए उसके alternative आपको use करनी चाहिए alternatives क्या होते तो usually protein pump inhibitor का दूसरा alternative बनता है histamine H2 receptor antagonist के जिसके अंदर आप ranitidine वगेरा है famotidine, nisatidine वगेरा जो tidine वाल है जो medication से और उसमें ranitidine है famotidine है वगेरा जो है वो ज्यादा popularly use किया जाए तो वो alternative use कर सकते है pregnancy के दुरान हम बात करें तो pregnancy में दूसरे PPS के compare में omeprazole के जो है वो safe है अब तक ऐसे कोई evidence नहीं है कि जिससे कोई pregnancy के अंदर कोई complications हुए हो and उसका special ये lower dose वाला medications आता है कि omizet 10 करके कि omeprazole का ये 10 mg का जो tablet आता है कि जो आप once a day लेते हैं फिर बात करें कि medications तो चलो है omeprazole but आपको संजो के pregnancy के अंदर acidative वागेरा हो रही तो आपको दूसरा भी एक option है कि आप home remedies वागेरा कर सकते हैं कि milk वागेरा आप ले सकते हैं कि जिससे भी acid reflux जैसा नहीं होगा heartburn नहीं होगा कि जो without taking medicine या फिर आप जो simple antacid syrup साते हैं कि जिसके अंदर magnesium hydroxide होता है aluminium hydroxide होता है dimethicon होते है jisकों हम कहते हैं antacid syrup या फिर milk of magnesium या भी कहा जाता है तो वो भी आप लेख सकते हैं pregnancy के दरान flatulence भी आपको नहीं होगे pregnancy के दरान और acidity के भी problems नहीं होगे digestion जो है वापका काफी आसान करवा देगा तो ये था हमारा video lecture on omeprazole thank you for watching join कर सकते हैं whatsapp group access कर सकते है study material को test series and video lecture pharma rocks के आप उपर तो video lectures available है study material and test series तो download करें आप pharma rocks android application on google play apple iphone app store link आपको description box में मिल जाएगी good luck and all the best